महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी में अभी भी बहुत सारी सीटों पर गतिरोध बना हुआ है। सूत्रों की माने तो भिवंडी सीट पर कांग्रेस और एनसीपी दावा ठोक रही है, तो मराठवाड़ा के हिंगोली सीट पर भी कांग्रेस और एनसीपी दोनों ने दावा किया है। वही बात करें वर्धा सीट की तो वहां एनसीपी इसे मांग रही है, लेकिन कांग्रेस ये सीट देने को तैयार नहीं। मुंबई में शिवसेना छह में से सिर्फ दो सीट कांग्रेस को देना चाह रही है, जबकि कांग्रेस ने उत्तर पश्चिम मुंबई, दक्षिण मध्य मुंबई, दक्षिणी मुंबई सीट अपने लिए मांगी है। वंचित बहुजन आघाड़ी को अकोला, शिरडी और नांदेड़ इनमें से दो सीट देने पर चर्चा जारी है। वहीं महाविकास अघाड़ी के नेताओं का दावा है कि 27 या 28 फरवरी तक सीट शेयरिंग पर फॉर्मूला तय हो जाएगा। इसमें कांग्रेस को 18 से 19 सीटें मिलेंगी, शिवसेना यूबीटी को 18 से 19 सीटें और एनसीपी sharad pawar को 6 से 8 सीटें, वंचित बहुजन आघाड़ी को दो सीट प्रकाश अंबेडकर के साथ आने पर। वहीं एमएवीए का कहना है कि उनके बीच लगभग सहमति बन गई है, इसलिए एमवीए ने चुनाव प्रचार भी शुरू कर दिया है। आज पुणे में ज्वाइंट सभा हो रही है, जिसकी sharad pawar, nana patole और aditya thakre इसे संबोधित करेंगे। इसके अलावा राहुल गांधी के उद्धव ठाकरे और sharad pawar से परसों ही फोन पर बात हुई है। राहुल ने sharad pawar और उद्धव ठाकरे को कहा है कि महाराष्ट्र के दोनों जानकार हैं तो मिल बैठकर तय कर लें, जिसकी ताकत जिस सीट पर है उसे वो सीट मिले। सत्ता पक्ष महायुति की बात करें तो बीजेपी महाराष्ट्र में पिछले चुनाव में 25 सीटों पर लड़ी थी, लेकिन बीजेपी अब 32 में से आ, आपको बता दें कि 34 में से 32 सीटों पर लड़ सकती है और शिंदे की शिवसेना को 10 से 12 सीटें, तो वही अजीत पवार की एनसीपी को 4 सीटें देने की बात चल रही है। वहीं आपको बता दें कि संजय राउत ने दावा किया है कि बीजेपी ने शिंदे और अजीत गुट को बीजेपी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ाने का प्रस्ताव दिया है, जबकि देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि तीनों दल अपने अपने चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ेंगे। फडणवीस ने यह भी कहा कि सीट बंटवारे पर एक मीटिंग हो चुकी है जो कि सकारात्मक रही। एनडीए में सीट बंटवारे में कोई परेशानी नहीं होगी। वहीं कांग्रेस प्रवक्ता अतुल लोंढे पाटिल ने सीट बंटवारे पर कहा कि एमवीए में सीटों के बंटवारे पर लगभग सहमति बन गई है और 27 या 28 फरवरी को सीट बंटवारे का ऐलान कर दिया जाएगा। एमवीए में कोई मतभेद नहीं है, कोई विवाद नहीं है। विवाद होने की खबरें सिर्फ बीजेपी फैला रही है। वंचित बहुजन अघाड़ी भी हमारे साथ होगी, उनसे भी बातचीत चल रही है। वहीं कांग्रेस प्रवक्ता ने बताया कि एमवीए में सहमति बन गई है, इसलिए आज पुणे में एमवीए की ज्वाइंट रैली है जिसमें तीनों पार्टी के नेता शामिल होंगे और बीजेपी पर हमला बोलेंगे। कांग्रेस प्रवक्ता अतुल लोंढे पाटिल ने यह भी कहा कि sharad pawar ने उनकी पार्टी का चुनाव चिन्ह तुतारी मतलब तुरहाका का अनावरण किया तो बीजेपी उन पर टिप्पणी कर रही है। हम तीनों पार्टियां शाहू फुले अंबेडकर और छत्रपति शिवाजी महाराज के विचार को लेकर आगे बढ़ रहे हैं।
उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी छत्रपति शिवाजी का नाम लेती है, लेकिन उनका काम औरंगजेब जैसा है। मुख्यमंत्री मलंगगढ़ पर जा रहे हैं, राजा सिंह के सभा को मंजूरी मिल गई है। बीजेपी का काम ही लोगों में झगड़े लगाना और असली मुद्दों से ध्यान भटकाना है। तो दोनों ही जो अलायंस हैं वो महाराष्ट्र में अपनी अपनी कोशिशें कर रहे हैं, चाहे इंडिया अलायंस हो या फिर एनडीए, और सभी का यही कहना है कि सब कुछ तय हो चुका है और कहीं से भी टूट नहीं है इन अलायंस में। लेकिन कुछ सीटों पर ऐसा लग रहा है कि पेंच फंस रहा है महाराष्ट्र में।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।